हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit है और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं for engineering mathematics BSc student. अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है, हमारा यूट्यूब चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। इसमें मैंने अभी Statistics पे कुछ और वीडियोस अपलोड करना स्टार्ट किए जहां पर मैंने टाइम सीरीज के बारे में आपको बताया था कि टाइम सीरीज होती क्या और क्या ऐसे मेथड्स होते हैं जिससे हम पता कर सकते हैं कि कोई भी हमारे पास जो डेटा है उसका ट्रेंड क्या है, इसके बारे में मैंने आपको बताया था। तो सुन ये सब जो वीडियोस हैं वो आप आई पे जाके देख सकते हैं। सुन आज मैं आपके सामने बताऊंगा Least Square Method, जिससे हम यहाँ पे पता कर सकते हैं कि जो हमारे पास टाइम सीरीज का डेटा है उसका ट्रेंड क्या है। यहाँ पे फिटिंग ऑफ स्ट्रेट लाइन है, fitting of second degree parabola है और भी कुछ कंसेप्ट्स हैं जिसपे बेस्ड एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। तो सुन देखिए, सो सुन बात करेंगे कि अगर हमारे पास कोई भी डेटा है और उसको अगर स्ट्रेट लाइन में फिट करना है तो कैसे हम यहाँ पे फिट करते हैं। तो सुनो, हमारे पास जो ट्रेंड होता है उसकी इक्वेशन होती है y is equal to a plus b x, और आपके पास जो डेटा होगा उससे हमें करना क्या होगा, सुन a और b की वैल्यू निकालनी होती है, राइट। तो जब भी आपको यहाँ पे a और b की वैल्यू निकालनी तो इसको कैसे हम यहाँ पे करते हैं, सुन मैंने इस पे एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं, तो यार वो आप देख सकते हैं, वो भी आप आई पे जाके मिल जाएगा। और यहाँ पे कुछ चीजें और मैं एक्स्ट्रा समझाने की कोशिश करूंगा। इसमें यहाँ पे क्या करना होता है, आपको यहाँ पे समेशन लगाएंगे, राइट। दोनों तरफ हम क्या करेंगे, समेशन लगाएंगे। तो सुन यहाँ पे ए, इस पे समेशन लगेगा तो ए हमारे पास यहाँ पे एन टाइम एड होगा, तो ये आएगा N A plus B summation x हो जाएगा। अब हम क्या करते हैं, सुन इसमें वापस हम एक्स से मल्टीप्लाई करते हैं, तो बेटा एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा A x plus B x square, और फिर इस पर हम क्या लगा देंगे, सुन समेशन लगा देंगे। क्योंकि हमारे पास यहाँ पे ए और बी दो कांस्टेंट है, तो यार कम से कम इसकी वैल्यू निकालने के लिए हमारे पास दो इक्वेशन का होना अति आवश्यक है, राइट। अब इन दोनों को हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो भी हमारे पास डेटा दे रखा है उस डेटा से हम यहाँ पे समेशन x की वैल्यू निकालेंगे, समेशन y की वैल्यू निकालेंगे, समेशन x square निकालेंगे, समेशन एक्स वाई, और सब डेटा से हम यहाँ पे क्या करेंगे, वो जो डेटा उससे हम यहाँ पे क्या करेंगे, वैल्यू पुट करेंगे। यहाँ से हमारे पास a और b में दो इक्वेशन मिल जाएगी, उस इक्वेशन से हम a और b की वैल्यू निकाल के यहां सॉल्व कर देंगे, तो हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, हमारे पास ट्रेंड की इक्वेशन आएगी। फिर आप पर्टिकुलर x की वैल्यू के लिए आप यहाँ पे y निकाल सकते हैं, हाँ इस x की वैल्यू के लिए y हमारे पास ये होगा, राइट। अब बात करते हैं कि यार हमारे पास ये बोला जाए कि Second Degree Parabola जो है उसको कैसे फिट किया जाता है, तो यार टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। उस वाले इक्वेशन में हमारे पास a plus b x plus c x square, सुन ये हमारे पास क्या होता है, उसका ट्रेंड इक्वेशन होता है, राइट। अब हमें करना क्या है यार, यहाँ पे a b और c की वैल्यू निकाल ली, राइट। तो हमारे पास तीन इक्वेशन का होना अति आवश्यक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इस पे समेशन लगा देंगे, तो बेटा ये कांस्टेंट है तो यहाँ एन ए आ जाएगा plus b summation x plus c summation x square. सुन जो एन होगा वो हमारे पास यहाँ पे नंबर ऑफ टर्म होगी, यार कितना हमारे पास डेटा दे रखा है, है ना। अब हम क्या करेंगे, सुन चूंकि हमारे पास तीन इक्वेशन चाहिए तो बेटा इसको क्या करो, एक बार एक्स से मल्टीप्लाई कर दो, इस इक्वेशन को एक्स से मल्टीप्लाई करो, है ना। तो एक्स से करेंगे तो यार ये हमारे पास क्या आएगा भैया, ये आ जाएगा, है ना। तो यार अब हम क्या करेंगे, इस पर फिर समेशन लगा दीजिए आप, है ना, ये समेशन लगा देंगे, राइट।
ठीक है। फिर अब हमें एक और इक्वेशन चाहिए, तो यार भैया हम क्या करेंगे, फिर इसको एक्स से मल्टीप्लाई करो बेटा, एक बार एक्स से करा, एक और बार करेंगे तो क्या आएगा, एरिया आएगा x square y and a x square b x cube and c x power four, right. तो सुन यहाँ पे हमारे पास ये समेशन आ जाएगा। पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम स्टूडेंट को ये आती है कि सर यार ये ए बी सी की वैल्यू निकालना बड़ा भारी पड़ता है, क्योंकि तीन हमारे पास इक्वेशन आएगी और तीनों इक्वेशन को सॉल्व करके ए बी सी की वैल्यू निकालना बड़ा समस्या वाला काम होता है। तो यार कैसे इनकी वैल्यू इजीली निकाले जाए, क्या हम ऐसी ट्रिक यूज करें जिससे कि इस क्वेश्चन को हम बहुत इजीली कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास शॉर्ट ट्रिक मेथड होता है और वही मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। डायरेक्ट मेथड तो मैंने अपने यूट्यूब पे ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं, तो यार वो आईटी पे जाके आप देख लीजिएगा। तो यार कैसे करते हैं आप, तो मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा कि फिटिंग ऑफ स्ट्रेट लाइन। मैं एक एग्जाम्पल लेके आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाने की कोशिश करूंगा। हमारे पास ये दे रखा है कि 1985 में हमारे पास प्रोडक्शन इतना हो रहा है, 1987 में इतना प्रोडक्शन हो रहा है, 1989 में इतना प्रोडक्शन हो रहा है, 1991 में हमारे पास इतना प्रोडक्शन हो रहा है, 1993 में इतना प्रोडक्शन हो रहा है। अब आपसे ट्रेंड पूछा जा रहा है कि यार आपको यहाँ पे इसका ट्रेंड निकालना है एंड पर्टिकुलर किसी ईयर पे आपको ये पता लगाना है कि कितना प्रोडक्शन होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे सुन, इसके स्ट्रेट लाइन फिट करेंगे, है ना, क्योंकि हमें बोला जाएगा यहाँ पे कि फिट द स्ट्रेट लाइन या trend the line, trend line की इक्वेशन निकालनी, राइट, बोला जाएगा ना। अब आपको ये दिमाग लगाने की जरूरत नहीं कि सर हमें कैसे पता पड़ेगा कि यहाँ पे स्ट्रेट लाइन फिट करनी है या Second Degree Parabola फिट करना है या कुछ और करना है, राइट। तो यार ये आपको क्वेश्चन में दिया हुआ आएगा कि कैसे हम यहाँ पे इसको लाइन फिट करेंगे या फिर Second Degree Parabola फिट करेंगे। सो सुन यहाँ पे एक और चीज ध्यान देने की जरूरत है, कभी कभी आपको ये लाइन लिखी हुई आएगी कि यार आपको ये पर्टिकुलर ईयर आपको ओरिजिन लेके चलना है, राइट। जैसे आपसे बोला जाए कि 1985 को आप ओरिजिन लेके चलिए, 1987 को ओरिजिन लेके चलिए, कभी बोला जाएगा, है ना। जब बोले तो जो ओरिजिन ईयर है उसको आप जीरो ले ले, फिर वन टू थ्री ले लीजिए, आपका काम हो जाएगा, राइट, है ना। जैसे मैं आपके सामने बताऊंगा। तो सुन हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये डेटा जो दे रखा है इसको हम यहाँ पे लिख लेते हैं, ये ईयर दे रखा है और सुन यहाँ पे हमारे पास प्रोडक्शन दे रखा है, इसको क्या दे रखा है सुन यहाँ पे इसका प्रोडक्शन दे रखा है, क्लियर है। अब सुन यहाँ पे क्या हो रहा है, हमारे पास दे रखा है 1985, देन ये आएगा 1987 एंड हमारे पास आ रहा है 1989, राइट, और ये आ रहा है 1991 एंड सुन यहाँ पे आ रहा है हमारे पास 19, हमारे पास 93 आ रहा है, क्लियर है। और हमारे पास यहाँ पे जो प्रोडक्शन गिवन है वो दे रखा है बेटा 18, 21, 23, 27 एंड 16 दे रखा है, क्लियर है। अब सुन यहाँ पे हमारे पास अगर किसी भी कोई भी क्वेश्चन में ओरिजिन ईयर लिखा हुआ आ जाता है, तो जैसे मान लीजिए आपसे बोला जाए कि 1983 हमारे पास ओरिजिन ईयर, तो 1983 को जीरो लेंगे तो 1985 हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, ये थ्री हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा, ये फाइव हो जाएगा, राइट। अगर आपको इसको ओरिजिन ईयर बोल दिया जाए कि 1985 आपके पास ओरिजिन ईयर, तो उसको जीरो वन टू थ्री ले लेंगे। पर स्टूडेंट अगर हमें कुछ नहीं बोला जा रहा तो उस वाले केस में हम क्या करेंगे, इसका जो ओरिजिन ईयर है वो सेंटर लेंगे, राइट, है ना। तो सुन जो भी हमारे पास, चूंकि हमारे पास यहाँ पे जो डेटा है वो ऑड है, इसमें मैं ऑड वाला डेटा लेके चल रहा हूं, है ना। देखो आप एक दो तीन चार पांच है, तो ऑड वाला डेटा है, तो सुन जो सेंटर में आ रहा है इसको हम क्या ले लेंगे, ओरिजिन पकड़ लेंगे, राइट। क्योंकि हमारे पास 1989 को हम यहाँ पे ओरिजिन ईयर लेंगे तो ये हमारे पास टाइम है, इसमें 89 को हम क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। भैया माइनस करोगे तो यार कितना आएगा हमारे पास, माइनस का फोर हो जाएगा। बेटा ये करेंगे तो माइनस का टू हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ये टू हो जाएगा और ये हमारे पास क्या आएगा फोर। और इसी को इसी को हम क्या कर लेंगे बेटा, एक्स मान लेंगे। इसी को हम क्या कर लेंगे, एक्स मान लेंगे, राइट। इससे फायदा क्या हुआ, इसको हम एक्स मानेंगे बेटा, है ना। तो हमारे पास यहाँ पे क्या हुआ, जब इसको, क्योंकि हमारे पास जो स्ट्रेट लाइन को फिट करते हैं तो स्ट्रेट लाइन को जो फिट करते हैं तो हमारे पास जो ट्रेंड इक्वेशन होती है वो होती है ए प्लस बी एक्स। और बेटा मैंने अभी बताया था कि हमें यहाँ पे ए और बी की वैल्यू निकालनी, तो समेशन ये आएगा एन ए प्लस ये आएगा बी समेशन एक्स, बेटा इसको एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा summation X Y is equal to A summation X plus B summation X square आएगा। तो बेटा हम जैसे ही यहाँ पे आप देखेंगे, इसको अगर आप एक्स मानोगे तो यार समेशन एक्स की वैल्यू क्या होगी, जीरो हो जाएगी। बेटा ऐड करो, जीरो हो रहा है, समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा। इससे फायदा ये होगा मेरे भाई कि ये वाली टर्म और ये वाली टर्म क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ए और बी की वैल्यू निकालना इजी हो जाएगा, राइट। देखो कैसे है, है ना, क्योंकि हमारे पास ये आ रहा। अब देखो बेटा क्या चाहिए, एक तो हमें समेशन वाई चाहिए, एक हमें समेशन एक्स वाई चाहिए और एक हमें समेशन एक्स स्क्वायर चाहिए। तो निकाल लेते हैं यार, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बेटा इसका एक्स स्क्वायर निकाल लेते हैं, कितना आएगा भैया, सोलह आएगा, चार आएगा, जीरो आएगा, चार आएगा, सोलह आएगा, राइट। सोलह सोलह हमारे पास बीस चालीस हो रहा है, सुनिए चालीस आ रहा है। बेटा एक इसकी वैल्यू आ रही है, समेशन एक्स स्क्वायर की वैल्यू आ रही है ना। एक हमें चाहिए समेशन वाई, भैया ये हमारे पास क्या होता है समेशन वाई, इसको जोड़ लो यार कितना आ रहा है ना। तो इसको जोड़ेंगे तो हमारे पास ये क्या रहा उन्नीस and thirty nine and forty two and fifty two, sixty two, sixty two and seven, sixty nine and seventy nine, eighty nine, eighty nine और सिक्स करेंगे तो 95, आई थिंक 105 आ रहा है हमारे पास ये, राइट। तो समेशन वाई जो आएगा वो हमारे पास क्या आएगा भैया, 105 आएगा। इसी टाइप से हम क्या करेंगे बेटा, एक्स वाई की वैल्यू निकाल देंगे, राइट। तो एक्स वाई की वैल्यू निकालेंगे तो इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करेंगे तो 18 चौका कितना होता है, सुन बहत्तर होता है, राइट। इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो यार ये इससे मल्टीप्लाई एक्स वाई, बेटा ये एक्स और ये वाई है ना, तो ये आएगा माइनस का 42, इसी टाइप से आएगा जीरो है ना, इस टाइप से आएगा हमारे पास 54 है ना, एंड इसी टाइप से आएगा सोलह चौका चौसठ, राइट। ये हमारे पास क्या आएगी, सुन इसकी वैल्यू आ जाएगी, राइट। अब हम क्या करेंगे यहाँ पे देखें आप, तो जब इसको ऐड कर रहे हैं तो सुनिए आ रहा है सिक्सटी एट एंड आठ और छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह और तो एक सौ अट्ठारह आ रहा है, है ना। और सुनिए यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू क्या आ रही है माइनस में, सुनिए आ रहा है चार और सात और चार कितना आ रहा है सुनिए भाई ग्यारह आ रहा है, राइट। तो आई थिंक ये हमारे पास माइनस का एक सौ चौदह आ रहा है, ये आ रहा तो आई थिंक ये प्लस का चार आ जाएगा ना। तो समेशन एक्स वाई की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी भैया, चार आ जाएगी, राइट। अब बेटा ये सब वैल्यू उठा के यहाँ रख दीजिए, है ना। तो यार समेशन वाई, बेटा समेशन वाई की वैल्यू हमारे पास कितनी आ रही है, एक सौ पाँच आ रही, right. Is equal to N, N हमारे पास कितनी है, पांच टर्म है बेटा, फाइव है। तो यार ए की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, एक सौ पाँच बटा पाँच हो जाएगा, राइट। तो बेटा जब इसको सॉल्व करेंगे आप, है ना, तो यार यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू क्या आएगी, ए की वैल्यू ट्वेंटी, आई थिंक जैसे इसको सॉल्व करेंगे पाँच से डिवाइड करेंगे तो इक्कीस आ जाएगा, क्लियर है। अब हम बात करते हैं भैया इसके बी की वैल्यू, बी की वैल्यू कैसे, तो बेटा सेकंड इक्वेशन है, ये तो जीरो हो गया, अरे मेरे भाई इसकी वैल्यू जीरो हो गई तो जीरो रखें तो इसका मतलब ही नहीं है ना। अब इसको देखो बेटा सेकंड इक्वेशन लेंगे ना, समेशन एक्स वाई, बेटा समेशन एक्स वाई हमारे पास कितना आ रहा है, चार आ रहा है, राइट। एंड भैया ये तो जीरो हो गया है ना, बिकॉज समेशन एक्स जीरो आ रहा है ना, तो ये आएगा is equal to B summation X square, summation X square हमारे पास कितना आ रहा है यार, ये आ रहा चालीस, राइट। तो b की वैल्यू हमारे पास कितनी आएगी बेटा, एक बटा दस हो जाएगी, राइट, है ना, पॉइंट वन हो जाएगी, क्लियर है। अब ये दोनों वैल्यू उठा के आप यहां रख दीजिए, तो y is equal to हमारे पास कितना आ गया यार, a की वैल्यू कितनी आ रही है बेटा ट्वेंटी वन प्लस b की वैल्यू मैं इसको लिखूंगा पॉइंट वन एक्स आएगा। तो यार ये हमारे पास क्या आएगी सुन, ट्रेंड लाइन आ जाएगी, राइट। अगर आपसे ये बोला जाए, मान लीजिए कभी कभी क्वेश्चन ऐसा एग्जाम में आ जाता है कि भैया 1985 है आपको दे रखा है, ये सब आपको वैल्यू दे रखी है, अब आपसे ये पूछा जाए कि 1995 में कितना प्रोडक्शन होगा। अब देखो 1995 में प्रोडक्शन कितना होगा, आपके पास ट्रेंड लाइन आ गई तो स्टूडेंट गलती कर जाते हैं कि सर एक्स की जगह 1995 रख दो। भाई साहब गलत है, ऐसा नहीं करना है। आपको यहां पे इस डेटा को समझना है, राइट। और इस डेटा को समझते हुए आपको x की वैल्यू, क्योंकि ये x है आपके पास, इसकी वैल्यू रखोगे बेटा। 1993 के लिए हमारे पास x कितना आ रहा, फोर are, देखो दो दो से बढ़ता जा रहा है भैया। तो अगर आपसे बोला जाए कि 1995 के लिए कितना आएगा, तो भाई साहब उस वाले केस में x की वैल्यू क्या आ जाएगी, छह आ जाएगी मेरे भाई। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो जहां पर भी x है वहां छह रख दीजिए। जैसे अब x की जगह छह रखेंगे तो y and production in the 1995 is equal to बेटा कितना आएगा, 21 प्लस 0.1 इंटू सिक्स, तो बेटा ये आएगा हमारे पास 21.6। तो यार ये 1995 में हमारे पास जो प्रोडक्शन होगा वो 21.6 होगा। तो जब तक आपके पास ये ट्रेंड लाइन नहीं पता है तब तक आप ये वाला काम नहीं कर सकते, राइट। तो इस तरह से हम यहाँ पे इसको फिट करते हैं। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, एक क्वेश्चन और बताता हूं। अभी यहाँ पे डेटा हमारे पास ऑड था, अगर डेटा इवन है तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम स्टूडेंट को आती है कि सर हम ओरिजिन ईयर क्या ले जिससे कि कैलकुलेशन इजी हो जाए। तो इसके लिए मैं आपको बताना चाह रहा हूं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे हम यहाँ पे। इस इस क्वेश्चन को मैंने समझा है यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं जो मैंने ज्ञान दिया वो कभी ज्ञान यहाँ पे भी दे रखा है, तो आप देख सकते हैं। अब बात करेंगे सुन यहाँ पे इवन वाले केस में कि अगर हमारे पास जो ईयर्स है वो अगर इवन में दे रखे हैं तो उस केस में हम यहाँ पे क्या करेंगे। तो बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। जब भी आपको ऐसा दे रखा है तो बेटा ये हमारे पास क्या दे रखा है, टाइम दे रखा है, क्लियर है, है ना। ये हमारे पास क्या दे रखा है बेटा, टाइम दे रखा है ना। और जब भी आपके पास टाइम दे रखा है और ये हमारे पास यहाँ पे क्या दे रखा है बेटा, सेल्स दे रखी है इसके, है ना। क्या दे रखी है यार आपको, सेल्स दे रखी है ना। तो 1998 में दे रखी है एंड 1999 में दे रखी है बेटा एंड 2000 में दे रखी है एंड 2001 में दे रखी है, क्लियर है। अब आपसे यहाँ पे सेल्स दे रखी है 100 है, 120 है, 110 है एंड 140 दे रखा है, क्लियर है। अब इसमें यहाँ पे क्या होगा ध्यान दीजिएगा, क्लियर है। अब हमारे पास यहाँ पे डेटा इवन है तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम स्टूडेंट को यह आती है क्योंकि ओरिजिन ईयर हमें कुछ दे नहीं रखा तो हम ले लेंगे यहाँ पे ना। तो ओरिजिन ईयर यहाँ पे 1999 और 2000 है तो इसका मिड पॉइंट लेंगे, तो इसका जो दोनों का एवरेज करके बाई टू करेंगे, मतलब 999 प्लस 2000 डिवाइडेड बाय टू करेंगे तो बेटा ये आएगा 999.5। तो यार ये हमारे पास क्या आएगा, इसका ओरिजिन ईयर आएगा। तो भैया आपको यहाँ पे क्या करना है, T minus one nine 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 point five, ये आपको ध्यान देने की जरूरत है, है ना। जब हमारे पास इवन आता तो सेंटर के जो दो डेटा है उसका एवरेज आपको लेके ओरिजिन लेके उसको कैलकुलेट करना। अब बेटा इसको इससे माइनस करो यार, जब इसको इससे माइनस करोगे तो भैया माइनस का 1.5 आएगा यार, तो यार ये कितना आएगा बेटा माइनस का 0.5 आएगा यार, राइट। इधर करेंगे तो ये 0.5 हो जाएगा, इधर करेंगे तो यार ये भाई सब कितना आ जाएगा 1.5 आएगा। पर सुनिए यहाँ पे एक थोड़ी समस्या हो रही है यार कि हमारे पास जो डेटा आ रहा है ना बेटा वो क्या आ रहा पॉइंट में आ रहा है, राइट। हम चाहते हैं कि यार डेटा पॉइंट में ना आए, क्लियर है, हम चाहते हैं डेटा पॉइंट में ना आए, तो हम क्या करते हैं इसको टू से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, राइट। बेटा क्या करता हूँ इसको टू से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, टू इंटू जो भी हमारे पास डेटा आ रहा है टी नाइनटीन नाइनटी फाइव है ना। देखो अगर आप नहीं भी करोगे तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं, उससे भी हमारा क्वेश्चन हो जाएगा, बिल्कुल चिंता ना करें आप, है ना, कि सर अगर टू से नहीं मल्टीप्लाई किया तो क्या आएगा, राइट, परेशान होने की जरूरत। देखो टू से मल्टीप्लाई करने पर हमारे पास जो डेटा आएगा वो एकदम राउंड फिगर में आ जाएगा, राइट। अगर आप बाई चांस टू से मल्टीप्लाई करने पर नहीं आ रहा है और फोर से आ रहा तो फोर से मल्टीप्लाई करना, क्लियर है ये। और अब इसको हम एक्स मान लेंगे, है ना। मैंने पिछले क्वेश्चन में एक्स मानने का आपको ये बोला था कि इसको एक्स मानना, क्योंकि वहां पे हमारे पास वन टू थ्री सब कुछ फिक्स वैल्यू आ रही थी, राइट। अब यहाँ पे समस्या, क्योंकि जैसे ही आप नेक्स्ट जब इसको वाई मान के जब आप इसको स्ट्रेट लाइन को फिट करोगे तो बेटा एक्स वाई करोगे ना, तो अगर बाई चांस हमने पॉइंट वाले को हटाया नहीं ना तो फिर एक्स वाई की वैल्यू पॉइंट में आएगी, कैलकुलेशन बढ़ जाएगी। हम चाहते हैं कैलकुलेशन कम से कम करना, क्योंकि हम होश से आ रहे हैं ना, इसलिए, ठीक है। तो इसलिए यहाँ क्या करेंगे, हम यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो यार ये आएगा माइनस थ्री, ये आएगा माइनस वन, ये आएगा वन एंड ये आएगा हमारे पास थ्री। अब देखो भाई साहब समेशन एक्स क्या हो गया, जीरो हो गया, राइट। अब हमारा कैलकुलेशन क्या हो गया बेटा, कम हो गया, राइट। अब हम क्या करते हैं, स्ट्रेट लाइन को फिट कैसे करते हैं भैया, मैंने अभी आपके सामने पिछले पिछले क्वेश्चन में ज्ञान दिया था, है ना, कि कैसे फिट किया जाता है। बेटा मैंने आपको बताया था कि y is equal to हमारे पास a plus बी एक्स होता है। बेटा हम क्या करते हैं फिर समेशन y लेते हैं, एन ए आता है प्लस बी समेशन x आता है। फिर बेटा क्या करते हैं, इसको x से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आएगा हमारे पास a summation x plus b summation x square. पर भैया समेशन x zero हो गया, मतलब ये वाली टर्म जीरो हो गई, ये वाली टर्म जीरो हो गई, है ना। तो यहाँ से ए और बी बहुत इजीली मिल जाएगा हमें, क्लियर है। बस उसके लिए हमें समेशन वाई चाहिए, समेशन वाई हमें ये मिल गया यार, क्या आएगा देखो यहाँ पे जोड़ो इसको, है ना। सो सर हम यहाँ पे इसको ऐड करेंगे क्योंकि हमें समेशन वाई चाहिए, तो बेटा इसको ऐड करेंगे तो सौ सौ तो यार चार सौ एंड सुनिए आ रहा है हमारे पास चार सौ सत्तर, राइट। अब ये वैल्यू उठा के रख दो यार भैया, तो यार हमारे पास इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, चार सौ सत्तर आ गई। और एन भैया एन कितना आ रहा है, चार आ रहा है ना, दो दो चार, राइट, तो चार आ रहा है ना, तो फोर इंटू ए, बेटा फोर को डिवाइड कर दो यार। जब फोर को डिवाइड करेंगे तो ए की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी यार, फोर सेवेंटी डिवाइडेड बाय फोर आ जाएगा, राइट। आगे बढ़ते हैं भैया, हमें हमें क्या चाहिए, अभी इसकी बी की वैल्यू चाहिए, तो समेशन एक्स स्क्वायर चाहिए, तो समेशन एक्स स्क्वायर तो मिल ही जाएगा यार, ये एक्स है तो भैया इसका जो एक्स स्क्वायर आएगा वो कैसे आएगा, इसको स्क्वायर कर दो यार, नौ एक एक एंड नौ आ जाएगा, तो दस और दस बीस आ रहा, तो बेटा समेशन एक्स स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, बीस। एक भाई साहब हमें चाहिए यहाँ पे एक्स वाई, राइट, है ना। तो यार एक्स वाई चाहिए तो क्या करेंगे यार, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो यार, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, माइनस का तीन सौ, है ना। फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का एक सौ बीस, राइट। फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा एक सौ दस, है ना। फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे चौदह तिया बयालीस, चार सौ बीस आ रहा, राइट। अब इसको करेंगे तो सुनिए आएगा हमारे पास पाँच सौ तीस, है ना, पाँच सौ तीस आ रहा है, सुन फाइव थर्टी हमारे पास पॉजिटिव वैल्यू आ रही है।
एंड सुनिए आ रहा हमारे पास माइनस का 420 है ना, तो देखो 420 आ रहा, तो बेटा ये हमारे पास बच जाएगा 110, राइट। तो इसकी जो वैल्यू आएगी समेशन एक्स वाई की यार वो हमारे पास क्या आएगी बेटा 110 आ जाएगी, राइट। अब ये वैल्यू उठा के यार रख दो यार, तो यार यहाँ से हमारे पास 110 आ रहा है is equal to B and soon summation x square हमारे पास कितना आ रहा है भाई साहब 20 आ रहा, राइट। बेटा यहाँ पे करेंगे तो बी इज इक्वल टू हमारे पास क्या आएगा 110 बटा वा बीस आ जाएगा, राइट, है ना। तो यार इसको हम कैंसिल कर देंगे पॉइंट से, तो ये आएगा हमारे पास इलेवन बाय टू आ जाएगा, राइट। तो हमारे पास जो डेटा आएगा, जो लाइन आएगी, उसकी इक्वेशन एग्जैक्टली यहाँ पे क्या आ जाएगी, तो y is equal to इस ए की जो वैल्यू आ रही है वो हमारे पास आ रही है 470 अपॉन फोर इंटू ए प्लस इसकी वैल्यू आ रही है eleven by two x, right. ये हमारे पास आ जाएगा। अगर आपसे पर्टिकुलर किसी ईयर में आपसे पूछे कि यार 1995 में सेल्स क्या होगी, क्या पूछे मेरे भाई, ये 1998 है। अब आपसे देखो ये ट्रेंड इक्वेशन आ गया, अब आपसे पूछे कि 1995 में हमारे पास क्या सेल्स रही होगी, है ना, तो ट्रेंड इक्वेशन है, तो भाई साहब गलती नहीं करनी, ऐसा नहीं कि एक्स की जगह 1995 रख दो, गलती हो जाएगी, है ना। अब आपको यहां पे वापस आ जाना है, है ना, इधर समझने की जरूरत है, क्लियर है। अब यहां समझने की जरूरत है, कलर चेंज कर रहा हूं मैं। इसमें अगर 1998 ईयर आया तो अगर मैं यहां पे लिखूं तो 1997 जो आएगा वो कितना आएगा बेटा, चूंकि माइनस दो कम हुआ तो माइनस का दो और कम होगा तो माइनस का पांच आ जाएगा यार, राइट। इसी टाइप से अगर मैं 1996 की बात करूं तो दो और कम होगा तो माइनस का सात आ जाएगा यार। इसी टाइप से अगर आपसे बोला जाए कि 1995 की बात करेंगे, दो और कम करेंगे तो माइनस का सात आ जाएगा, राइट, सॉरी माइनस का नौ आ जाएगा, है ना, दो दो कम करेंगे तो माइनस का नौ। मतलब अगर आपको 1995 की पॉपुलेशन निकालनी है, मतलब वाई 1995 निकालना है मेरे भाई, तो आपको x की जगह कितना रखना पड़ेगा, माइनस का नौ रखना पड़ेगा, राइट। सो सुनिए यहाँ पे हमारे पास ये ट्रेंड लाइन है, सुनिए ये नहीं आएगा, I am sorry, है ना, तो ये आएगा हमारे पास 470 अपॉन फोर प्लस 11 बाई टू इंटू माइनस का नाइन आएगा, और इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे 1995 की हमारे पास सेल्स आ जाएगी। तो सुन इस तरह से यहाँ पे इसको हम सॉल्व करते हैं। सुन ये मैंने आपको समझाने की कोशिश करी, आप देखेंगे यहाँ पे डेटा पूरा का पूरा दे रखा है ना, इसको आप बहुत इजीली समझ सकते हैं, क्लियर है। एंड सुन मैंने आपको यहाँ पे पूरी कैलकुलेशन करके बताई है, है ना, ये आप देख सकते हैं। इसको 1995 की पॉपुलेशन में मैंने एक्स की जगह क्या रखा, माइनस का नौ रखा, तो इस तरह से आप यहाँ पे कर सकते हैं, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे student fitting of second degree parabola, right. तो Second Degree Parabola में भी वो वही कंसेप्ट बेटा मैंने आपको बताया था, ये हमारे पास Second Degree Parabola होता है, क्लियर है। अगर हम जानते हैं यहाँ पे हमें इसको सॉल्व करना है तो बेटा क्या आएगा यार, ये आएगा हमारे पास summation y N A plus B summation x plus C summation x square आएगा। बेटा हमें तीन इक्वेशन चाहिए तो हम वापस एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, है ना, तो जब एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा a summation x plus B summation x square plus C summation x cube. बेटा फिर एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा हमारे पास, ये समेशन आएगा, तो बेटा ये आएगा x square y is equal to a summation x square plus B summation x cube plus C summation x power four. बेटा इन सबका वैल्यू चाहिए, वैल्यू रखेंगे आंसर आ जाएगा, राइट। पर यहाँ पे वही वही कंसेप्ट की हम चाहते हैं कि हमारी कैलकुलेशन कम से कम हो, तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे सुन, ओरिजिन वाला कंसेप्ट यूज करेंगे, राइट। तो यहाँ पे हमारे पास जो ईयर दे रखा है, मतलब इसको टाइम ले लेता हूं मैं, तो बेटा टाइम हमारे पास कितना दे रखा है, ये दे रखा है nine nine zero, nine nine one, nine nine two, nine nine three, nine nine four and nine nine five and nine nine six दे रखा है बेटा। ये हमारे पास डेटा गिवन है, क्लियर है। और हमारे पास यहाँ पे प्रोडक्शन जो दे रखा है, है ना, प्रोडक्शन कितना दे रखा है बेटा, प्रोडक्शन हमारे पास गिवन है, कितना दे रखा है भैया प्रोडक्शन, छः सात पाँच चार छः सात एंड पाँच। अब देखो यहाँ पे हमारे पास टोटल जो एंट्री वो सेवन है बेटा, एन की जो वैल्यू आ रही है वो हमारे पास कितनी, सेवन। तो इसका जो हमारे पास ओरिजिन ईयर होगा वो मिडल वाला होगा ना, मिडल वाला कौन सा होगा भैया, नाइनटीन नाइनटी थ्री होगा, राइट। तो हम क्या करेंगे बेटा, यहाँ पे टी माइनस का नाइनटीन नाइनटी थ्री कर देंगे और इसको मैक्स मान लेंगे क्योंकि पॉइंट में नहीं आ रहा। देखो आप इसको इसे माइनस करोगे तो बेटा माइनस का तीन आएगा, माइनस का दो का आएगा, माइनस आएगा जीरो एक दो और तीन आएगा। तो बेटा ये हमारे पास क्या आएगा, एक्स हो जाएगा। आप देख रहे हो सुन, समेशन एक्स हमारे पास क्या आ जाएगा, जीरो आएगा। समेशन वाई भी निकाल लो यार, कितना आ रहा है बेटा, इसको ऐड करो, छः और छः बारह और तेरह, तेरह और पाँच अठारह और चार बाईस और छः अट्ठाईस और सात पैंतीस और पाँच चालीस, सुन चालीस आ रहा है, राइट। अब इसमें क्या करेंगे भैया, हमें एक्स स्क्वायर चाहिए। देखो यहाँ पे हमारे पास क्या क्या चाहिए, एक दो समेशन एक्स जीरो हो गया ना, तो जो जो जीरो हो गया ना वो हम यहाँ पे हटाते जाते हैं ताकि आपको यहाँ पे समझ में आए, राइट। तो जो जो जीरो हो गया, एक तो देखो ये जीरो हो गया समेशन एक्स, ये जीरो हो गया एंड बस ये दो टर्म तो जीरो हो गए, राइट। आगे बढ़ते हैं सुन, है ना, ताकि हमारी कैलकुलेशन कम से कम हो यहाँ पे, है ना। आगे बढ़ते हैं सुन, समेशन एक्स स्क्वायर निकालते हैं, नौ चार एक जीरो एक चार नौ, राइट। इसको सॉल्व कर दो तो समेशन एक्स स्क्वायर हमारे पास कितना आएगा यार, नौ और एक दस और चार चौदह अट्ठाईस आ जाएगा, राइट। इसमें इसी टाइप से हम यहाँ पे निकालेंगे समेशन एक्स क्यूब। तो बेटा जैसी एक्स क्यूब निकालेंगे आप तो यार ये हमारे पास क्या आएगा, ये आएगा माइनस का ट्वेंटी सेवन, माइनस का एट, माइनस का one zero one eight and twenty seven. बेटा ये जीरो हो जाएगा, आप देखोगे तो समेशन एक्स क्यूब हमारे पास क्या आएगा, जीरो हो जाएगा, राइट। समेशन एक्स क्यूब भी जीरो आ गया, जो जो जीरो आ गया वो हमारे लिए ईजी रहेगा ना। तो बेटा ये जीरो आ गया और ये जीरो आ गया, राइट। देखो काफ़ी कम कैलकुलेशन हो गया ना, ए और सी हमारे पास इन दोनों इक्वेशन से निकल जाएगा और यहाँ से सीधा बी निकल रहा है, देखो आप, है ना। तो इतनी ईजी कैलकुलेशन आप क्वेश्चन को बहुत अच्छा तरीके से कर सकते हैं। बेटा हमें यहाँ पे ये ये जो हमारे पास दे रखा है ये वाई है, है ना। तो बेटा हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक्स वाई निकाल लेते हैं यार, एक्स वाई कितना रहा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो यार, तो ये आएगा माइनस का अट्ठारह, है ना, माइनस का चौदह, अरे मेरे भाई ये एक्स है और ये वाई है, राइट, इनको मल्टीप्लाई करना है ना। माइनस का पाँच, ये आएगा जीरो, ये आएगा छः, ये आएगा चौदह और ये आएगा पंद्रह, राइट। तो सुनिए जो समेशन एक्स वाई की वैल्यू है आप देखेंगे तो यार चौदह से चौदह कैंसिल हो रहा है, माइनस का पाँच और दस, तो सुनिए ये आ रहा है हमारे पास बचा दस और छः सोलह, हाँ माइनस का दो आ रहा है, राइट। इसमें ये हमारे पास वैल्यू आ जाएगी, राइट। तो समेशन एक्स वाई भी हमारे पास मिल गया। देखो समेशन एक्स वाई की वैल्यू कितनी है, यहाँ से देखो समेशन एक्स वाई आ रहा है बेटा माइनस का two is equal to x square की वैल्यू हमारे पास कितनी आ रही ट्वेंटी एट, है ना, ट्वेंटी एट बी। तो बेटा बी की वैल्यू हमारे पास कितनी आएगी, माइनस का एक बटा चौदह आ जाएगी, राइट। तो ये हमारे पास बी आ गया, है ना। अब इसकी वैल्यू भी आप निकाल, समेशन वाई, बेटा समेशन वाई कितना आ रहा है हमारे पास, समेशन वाई आ रहा है चालीस, तो फर्स्ट इक्वेशन निकाल लेते हैं ना, तो चालीस is equal to N, N हमारे पास कितना है सेवन है, है ना, plus b summation x square, c summation, तो समेशन एक्स स्क्वायर की वैल्यू ट्वेंटी एट आ रहा है, तो बेटा ये ट्वेंटी एट सी आ जाएगा। तो एक इक्वेशन हमारे पास ये आ गई। अब हमें एक और इक्वेशन चाहिए बेटा ये वाली, राइट, ये भी निकाल दो। पर यार यहाँ से हमारे पास एक एक्स स्क्वायर वाई चाहिए, राइट। तो यार यहाँ से हम क्या करेंगे बेटा, एक्स स्क्वायर की वैल्यू निकाल देंगे, है ना। भैया क्या करूँगा मैं यहाँ पे एक्स स्क्वायर की वैल्यू निकाल लेता हूँ, राइट। तो ये एक्स स्क्वायर है, इसका स्क्वायर करेंगे, है ना, सॉरी एक्स स्क्वायर वाई निकालेंगे, राइट। तो ये एक्स स्क्वायर है और ये वाई है ना, तो ये वाई तो छः और नौ चौपन आ जाएगा, राइट। और ये आएगा सात चौक अट्ठाईस, है ना, ये आएगा हमारे पास इसमें पाँच, है ना, इस टाइप से ये आएगा जीरो, ये आएगा छः। तो सुनिए यहाँ पे सात चौक अट्ठाईस आ जाएगा एंड इसमें जब इसको सॉल्व करेंगे तो पाँच नंबर पैंतालीस, तो फोर्टी फाइव आ जाएगा। एंड then इसमें यहाँ पे क्या कर दीजिए, आप इसको सॉल्व कर दीजिए ना। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो यार यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, इसमें समेशन एक्स स्क्वायर वाई आएगा। तो ये एक्स स्क्वायर वाई, ये ये सब वैल्यू रखेंगे तो ए और सी में हमारे पास एक और इक्वेशन आएगी, फिर इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो ए और सी की भी वैल्यू आ जाएगी, राइट। तो मैं सीधा आपको बता रहा हूँ क्योंकि इतना कैलकुलेशन मैंने कर ही दिया, ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास यहाँ पे। इसमें यहाँ पे जब हम सॉल्व करेंगे, है ना, तो हम जानते हैं कि यार ये तो हमारे पास जीरो हो गया था, आपने देखा था समेशन एक्स जीरो हो रहा था, राइट, और समेशन एक्स क्यूब भी जीरो हो रहा था, यहाँ पे ये एक्स क्यूब था, तो यार ये भी जीरो हो जाएगा। तो यार यहाँ से हमारे पास ये वैल्यू आएगी, है ना, और इसमें जब इसको सॉल्व करेंगे तो एक इक्वेशन हमारे पास प्लस में ये आएगी और दूसरी इक्वेशन हमारे पास ये आएगी। तो इन दोनों से हम सॉल्व करेंगे तो ए और सी की वैल्यू हमारे पास ये आ जाएगी। तो सी, सी की वैल्यू ये आएगी और बी की वैल्यू हमारे पास ये आ गई एंड इसी टाइप से ए की वैल्यू भी ये आएगी। तो सुन ये हमारे पास क्या आएगा, पैराबोला फिट हो जाएगा। तो यार इस तरह से इस क्वेश्चन को बहुत इजीली सॉल्व कर सकता है। इसमें मैं आपके कुछ कंसेप्ट्स और बताना चाह रहा हूँ। यहाँ पे कभी कभी हमारे जो एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं वो थोड़े से अलग आ जाते हैं कि मान लीजिए आपने बात स्ट्रेट लाइन फिट कर रखी है ना, अब आपसे पूछा जाए कि मंथली ट्रेंड क्या होगा, भैया आपने स्ट्रेट लाइन फिट कर दी है ना, उसके बाद उस क्वेश्चन में आपको एक्स्ट्रा चीज और पूछ ले कि ये तो हमारे पास ईयरली ट्रेंड आ रहा है, अब मंथली ट्रेंड क्या होगा, तो टेंशन लेने की जरूरत उस वाले केस में बारह से भाग लगा देंगे, बारह से भाग लगाएंगे, बारह स्क्वायर से भाग लगाएंगे, राइट। अगर आपसे पूछा जाए कि मंथली ट्रेंड दे रखा है और आपको इसको ईयरली ट्रेंड में चेंज करना, तो एक बटा बारह, एक बटा बारह करना है ना, one by twelve and one by twelve का स्क्वायर करना है। इसी टाइप से अगर हमारे पास यहाँ पे कोई लाइक पैराबोलिक इक्वेशन को फिट कर रखा है और वहां पे हमारे पास दे रखा है लाइक ईयरली ट्रेंड दे रखा है और आपको मंथली ट्रेंड निकालना है, तो कुछ नहीं करना, बारह बारह स्क्वायर बारह क्यूब से भाग लगा दो, राइट। अगर हमारे पास यहाँ पे एनुअल ट्रेंड दे रखा है और आपसे पूछा जाए कि क्वार्टरली ट्रेंड क्या होगा, तो हम जानते हैं महीने में चार क्वार्टर होते हैं, भाई साहब चार का भाग लगा दो, समझ में आ रहा है कि नहीं यार। हाफ ईयरली बोलेंगे तो टू से भाग लगा देंगे, क्लियर है। तो ये आपको ध्यान देने की जरूरत है, बस एक्स्ट्रा काम आपको ये आना चाहिए। मैं आपके सामने कुछ एग्जाम्पल और लेता हूँ। जैसे हमारे पास एक क्वेश्चन बोला जा रहा है कि एनुअल ट्रेंड हमारे पास दे रखा है और ये हमारे पास क्या रखी इसकी स्ट्रेट लाइन फिट कर रखी है। आपसे पूछा जा रहा कि यार जो मंथली ट्रेंड होगा वो क्या होगा, तो यार मंथली ट्रेंड हमारे पास ईयरली ट्रेंड दे रखा बारह और बारह स्क्वायर से भाग लगा दो, ये हमारे पास क्या आ जाएगा भैया, इसका मंथली ट्रेंड आ जाएगा, राइट। तो इस तरह से हम यहाँ पे इसको निकाल सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारे पास, ये हमारे पास दे रखा है एनुअल ट्रेंड हमारे पास गिवन है और uh, हमारे पास यहाँ पे जो टाइम सीरीज है उसमें इस तरह से इसकी इक्वेशन दे रखी है। हमारे पास ये बोला जा रहा है कि जो क्वार्टरली हमारे पास ट्रेंड आएगा उसमें एक क्वार्टर में कितना इंक्रीज हो रहा है, आपको ये पता करना, राइट। तो सुन ये हमारे पास एनुअल ट्रेंड दे रखा, इसका सबसे पहले हम एक क्वार्टर का ट्रेंड निकालेंगे, राइट। तो क्वार्टरली ट्रेंड में हम क्या करेंगे, चार से भाग लगाते हैं, तो ये चार आएगा या चार स्क्वायर आएगा। तो सुन ये हमारे पास क्या आएगा, एक क्वार्टर का ट्रेंड आ जाएगा, राइट। अब एक क्वार्टर में हमारे पास t is equal to one रखेंगे, तो जब वन रखेंगे तो हमारे पास एक क्वार्टर में कितना हुआ, आठ हुआ। अब दूसरे क्वार्टर में देखेंगे मतलब दूसरे क्वार्टर में हमारे पास कितना हुआ, टी is equal to 2 पे हमारे पास ये 10 आ रहा है, राइट। तो यार हमारे पास कितना इंक्रीज हुआ, यार ये 2 का इंक्रीज हुआ, राइट। तो इस तरह से हम यहाँ पे निकाल सकते हैं ना। तो बहुत इजीली आप इस टाइप के क्वेश्चंस को यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। इसमें एक और क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि हमारे पास यहाँ पे एक ट्रेंड दे रखा है, 2016 का ट्रेंड दे रखा है, राइट, जिसकी इक्वेशन हमारे पास ये दे रखी है। आपसे बोला जा रहा है कि 2014 का क्या होगा, मतलब 2 साल पुराना ट्रेंड पूछ रहा है, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं, जहां टी है वहां पे टी माइनस टू रख दो, है ना भाई। 2 साल पहले तो माइनस टू करेंगे। अगर आपसे बोला जाए कि 2016 का ट्रेंड दे रखा है, 2018 का क्या होगा, तो टी प्लस टू कर दो, है ना। तो इस तरह जैसे हम 2016 का दे रखा है, 2022 का पूछे तो टी प्लस सिक्स कर देंगे, राइट। तो इस तरह से हम करेंगे, यहाँ पे जहां पे भी टी है वहां पे कर देंगे टी माइनस टू कर देंगे। अगर 2016 का 2014 का निकालना है ना, तो इस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। सुन एक और क्वेश्चन समझने की जरूरत है। हमारे पास ये एक ट्रेंड दे रखा है और इस यहाँ पे ट्रेंड जो है ये कॉपर के आउटपुट को दिखाता है आ, किसी माइन से, और 2010 जो है इसका ओरिजिन ईयर है। एंड आपसे बोला जा रहा है कि यूनिट वाइज है tonner and unit of T is time. इसमें जो वाई है वो हमारे पास टन को रिप्रेजेंट करता है और टी जो है वो हमारे पास ईयर को रिप्रेजेंट करता है। ये बोला जा रहा है कि what will be the mine copper output in the 2022। तो इसमें बताना चाह रहा हूं कि 2020 में हमारे पास क्या आउटपुट होगा, हमारे पास 2010 का ट्रेंड दे रखा है, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सुनिए, 10 का ट्रेंड दे रखा है तो हम जानते हैं कि 10 साल में क्या चेंज हुआ, तो टाइम में कितना चेंज हुआ, 10 साल का चेंज हुआ, राइट। सुन टाइम में कितना चेंज हुआ, तो आप देखेंगे यहाँ पे 2010 से 2020 में 10 साल है ना, तो जहां पे भी टी है वहां पे क्या रखना है, सुन 10 रखना है। ऐसा नहीं कि 2020 रख दो यहाँ पे, भाई साहब आपको यहाँ पे 2010 का ओरिजिन ईयर दे रखा है ना, तो ओरिजिन ईयर 2010 का दे रखा है, तो 2020 का हमारे पास क्या आएगा, 10 साल का चेंज आएगा ना। तो जहां पर भी टी है वहां पे हम क्या रख देंगे भैया, 10 रख देंगे और उसको सॉल्व कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा, राइट। सो सर आपको बताना चाह रहा हूं यहाँ पे कि 2020 की इक्वेशन नहीं पूछी, अगर इक्वेशन पूछी होती तो हम क्या करते, टी प्लस टेन रख देते हैं ना, जहां पर भी टी है वहां पे क्या रख देते, टी प्लस टेन रख देते, तो उससे भी हो जाता, टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अगर बाई चांस आपको ये कंसेप्ट भी यूज करना तो उससे भी हो जाएगा, जहां पर भी टी है वहां पे टी प्लस टेन रखिए और टी की जगह जीरो रख दीजिए, है ना। जैसे टी की जगह जीरो रखेंगे 2020 का आ जाएगा। समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा? तो उस तरह से भी आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट। आगे बढ़ते हैं। सो सर यार कैसा लगा आपको कंसेप्ट, प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। ये जो क्वेश्चन है कमेंट बॉक्स के लिए, उसको सॉल्व करने में आपको कितने सेकंड्स लगे वो भी कमेंट करके बताइए। इसमें मेरी जो प्रीवियस वीडियो स्टेट्स की है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। एंड मैं बताना चाह रहा हूँ मेरा जो नया वाला चैनल जहां पर C S I NET, GATE, I I T की बहुत सारी शॉर्ट ट्रिक अपलोड करता हूं, वो भी आप देख सकते हैं। पूरी पूरी प्लेलिस्ट यहाँ पे, और यहाँ जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू, बाय बाय।